स्ट्टिट पंजाब टेक्स्ट बुक 2013 से हमने एक क्विस्टन लिया है draw the graph for the following relations क्या relation है जी 1 acre equals 0.4 hectare अब 0.4 hectare जो area है ये भी unit जो area को मेर करने के लिए और 1 acre जो है वो भी area को मेर करने के लिए unit होता है ठीक है अब ये greater unit है यानि ये बड़े unit है ठीक है हमारे पर से relation के वारे जी 1 acre अगर equal हो 0.4 hectare के तो फिर हम किसरा से area मालूम करेंगे हम suppose कर लेते हैं के queen draw करते हैं हम कहते हैं जी के let's say y equals y equals point 0.4 x ठीक है 0.4 x अब इस case में आप जान आपको ये पता होना चाहिए ठीक जी के acre जो है वो x के equal है यानि x represents acres ठीक है और y represents hectare ठीक है y represent करता है hectare को इसका मतलब यह है कि अगर आप यहां पर acre insert करते जाएंगे तो y जो हो निकलता आ जाएगा मारे पास यानि हम कह रहे हैं कि अगर 1 acre is equal to 0.4 hectare है तो अगर आप यहां पर hectare मालूम करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे आप उसको 0.4 से multiply कराते जाएं आपके पास 0.4 into x because hectare जो हो 0.4 times of 0.4 into हमारे पास आता है acre की ठीक है अब acre जो है अगर 1 होगा तो hectare हो जागा 0.4 एकर अगर 2 होगा तो hectare हो जाएगा 0.4 multiply by 2 and so on ठीक है अब यहां पर आप देखें हमें एक order पेड़ चाहिए यानि अगर आप graph की बात करते हैं हमने इसका graph draw करना है graph basically क्या है एक graph एक vertical line draw करते हैं और एक horizontal यानि वर्टिकल मीन के आप उपर से नीचे एक सीधी line draw करें और एक बाएं से जड़ाएं जाने करते हैं यानि लेफ्ट से राइट की तरफ एक line draw करें और अगर यह 90 degree का angle यानि 90 degree का जाविया जो है बनाएं तो यह एक हमारे पास plane कहलाएगा इसके हम बोलेंगे plane जिसके अंदर एक को X axis यानि एक length होगी इसकी तरफ length और एक तरफ उ और यह इसकी height है तो यह दो ही dimensions है जो से आती है तो अगर हम origin के मुकाब्दाएं पे दोनों meet करते है points उसको हम origin कहते है ठीक है और right side पे positive x axis left side पे negative x या x prime axis इस तरह उपर आप y axis और नीचे आप y prime axis बोलते है यानि यह जो height है इसको y axis और origin से यह अगर आप देखें तो यह distance travel किया हुआ है और along y axis कुछ distance travel किया हुए अब यह अगर आप देखें तो अगर point को मैं देखूं अगर मैं let's suppose कहता हूं जी x axis ने a distance travel किया है y axis के along इस ने b distance travel किया है तो point जहाँ वो a b position पे है कहां से origin से ठीक है यह origin से point जो है पी जो है point जो है वो a b की location पे along axis is a और along y axis b पे चाहिए होंगे अब यहां पर एक जो important बात वो यह है कि हम along x axis जो है यहां पर यहां पर mention भी कर देता हूं कि along x axis यहां पर हम क्या चीज़ ले रहे है along x axis हमारे पास है जी चूंकि हमने x को बोला हुए acres तो यह along x axis हमारे पास acres आ गए और along y axis ठीक है along y axis हम ले ले लेंग point 4, अगर x 2 कर दिया जाए तो y कितना हो जागा point 8, अगर x 3 कर दिया जाए तो y कितना हो जागा 1 point 2 and so on आप मालूम करते जाए हैं कि हमारे पास जो order पे जाए अगर आप देखें तो point p 1 00 P2 पे अगर आप देखें तो हमारे पास आगया 1.4 यानि X1 है और Y कितना है 0.4 P3 है हमारे पास 2 पे 0.8 है और P4 है हमारे पास 3 पे 1.2 है यानि क्या मतलब कि जब आपके पास 0 एकड होंगे तो जो है हेक्टर भी 0 होंगे जब एकड़ आपके पास 1 हो जाएंगे तो हेक्टर पॉइंट 4 हो जाएंगे जब एकड़ आपके पास 2 हो जाएंगे तो हेक्टर आपके पास 0.8 हो जाएंगे जब एकड़ आपके पास 3 होंगे तो हेक्टर आपके पास 1.2 हो जाएंगे तो इस तरह से अगर आप इन points को यहां पर plot कर दें, ठीक है, यहां प्लोटिंग से पहले अगर आप देखे हैं तो points बड़े small small, यानि जो readings हमारे पास small हैं, एक box जिनरली अगर आप यहां पर one unit long axis जो करता है, और 1 unit long y-axis show करता है लेकिन यहां पर जो कि रीडिंग हमारे पास बहुत small है तो हम कहेंगे 2 जो small boxes है वह यह 1 को represent कर रहे हैं फिर 2 मजीद यह 2 हो गया और यह 3 हो गया और यह हमारे पास 4 हो गया इसी तरह long y-axis भी आप कहलें यह 1 है, यह 2 है यह 3 है और यह 4 है अगर आप देखें तो point first सबसे पहले 0-0 यह हमारे पास सबसे पहला point है 0-0 उसके बाद जब point P जब जब आपके पास acre 1 है और hectare point 4 है acre 1 यहां पे आएगा ठीक है, x1 और y जो कितना point 4 वो यहां से थोड़ा से less यहां पे आगया, ठीक है 0.5, क्योंकि middle में 0.5 बनते है तो point 5 से थोड़ा से less यह point है, 1 और 0.4 ठीक है, इसी तरह से next है, 2 पे 0.8 2 पे कितना है, 0.8 0.8 तकरीबन 1 से थोड़ा से small यहां पे आजाएगा, 2 पे 0.8, ठीक है इसी तरह से अगर आप देखें तो हमारे पास जो 3 है, 3 पे 1.2 है 3 यह है, इस पे 1.2 1.2 तकरीबन यहां पे हमारे पास बनेगा थोड़ा से ठीक है, यहां पे, यह है जी 3 और 1.2, I think यह 3 पॉइंट, 4 पॉइंट हमारे पास है तो यह हमारे पास नहीं, यह यह हमारे पास जी एक ग्राफ बन जाएगा किसका जो हमारे पास गिवन थी हमारे पास, ठीक है, गिवन हमारे पास लाइन है, 1.2 से थोड़ा सा यह तकरीबन यहां पे आता है, तो 1.2 पर हमारे पास यह graph बन गया, यह किसके graph है यह यह इक्वल पॉइंट 4X का graph है, अब अगर आप देखें तो यह accordingly मैं यहाँ पर अगर आप इसको mention कर दूँ, ठीक है, यह second point था, ठीक है, इसके बाद, sorry, यहाँ पर, यह आपके पास third point आ गया, और 4 पर आपके पास, जो है, वो अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं, तो इसके comparatively आप यहाँ पर देखें, यह 3.something, 3.6 जहाँ पर एकर होंगे, तो इसके comparatively आपके पास hectare जो है, वो कितने होंगे, 1.7 और 1.8 ठीक है, तो आप देख सकते हैं, कि hectare जो है, वो बड़ा unit है, और एकर जो है, चोटा unit है हमारे पास, इसलिए hectare कम होते हैं, और उसके मकाबले में एकर्स हमारे पास ज्यादा होते हैं, तो यह graphically हमने इसका graph बनाना था, जो कि हमने यहाँ पे आपके सामने construct कर दिया, और यही हमारा जो है, वो x और y की terms में graph है, जिस पो हम hectare के मकाबले में हमने hectare को plot किया.